हर हर महादेव दोस्तों, महाशिवरात्री के दिन बस कर दें, ये छोटा सा उपाय आपके घर खुद से चल के आएंगी मालक्षमी जीहा दोस्तों महाशिवरात्री का त्याहार फालगुन मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोजशी चतुर्दशी तिथी को मनाया जाता है, जो की शिवरात्री कहलाती है, दोस्तों इस बार महाशिवरात्री 18 फरवरी को है, दोस्तों भगवान भोलेनात का जो ये दिन होता है, ये विशेश रूप से उनके भक्तों को उनके श्रधालूँ को आध्यात्मिक लाब देने वाला होता है, इस दिन दोस्तों भगवान भोलेना दोस्तों अगर आपके जीवन में भी कोई समस्या है और आप भी उस समस्या को अपने जीवन से दूर भगाना चाहते हैं। तो आप इस महाशिव रात्री 18 फरवरी 2023 के दिन कुछ खास उपाय करके अपने जीवन की सभी समस्याओं से सभी बाधाओं से निजात पा सकते हैं। की धन की समस्या, स्वास्थ्य की समस्या या कोई अन्य समस्या भी है वो भी समाप्त कर सकते हैं। अगर आप इन उपाय को करेंगे तो दोस्तों चलते हैं। खास उपाय की तरफ दोस्तों महाशिव रात्री पर आप लोग पूजा वरत्तो करते ही हैं। बस इस बार आपको ये खास उपाय करने हैं। आपको भगवान भोलेनात का दही से रुग्राभिशेक करना है। इसको करने से आपकी संपत्ती में बढ़ोतरी होगी। और साथ ही आपके जीवन से आर्थिक समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। साथ ही दोस्तों अगर आप भगवान भोलेनात का अगर गन्ने के रस से अभिशेक करते हैं। तो ऐसा करने से आपको लक्षमी की प्राप्ती होती है। और धन की प्राप्ति के लिए आपको महाशिव रात्री के दिन शिवलिंग पर शहद और घी से अभिशेक करना भी अच्छा माना जाता है, इससे दोस्तों रुके हुए धन की प्राप्ति होती है, अगर आपका कनही पैसा फसा हुआ है, तो ऐसा करने से आपको वो जल्द ही प्राप्त होगा, और अगर आप चाहते हैं कि भोलेनाथ आपकी जल्द ही सुन लें, तो उसके लिए आपको भोलेना, ये नंदी को मनाना पड़ेगा, क्योंकि भोलेनाथ तो ज्यादातर समाधी में ही लीन रहते हैं, मगर जब वो समाधी से उठते हैं, तो उनको आपकी स सभी मनोकामना नंदी ही बताते हैं, इसलिए आप महाशिवरात्री के दिन किसी बैल को हरा चारा खिलाएं और उनके कान में अपने मनोकामना बता दें, इससे आपकी मनोकामना जल्द ही और जरूर पूरी होगी, दोस्तों अगर आप महाशिवरात्री पर्व पर महाम्रतु तो ये सभी रोगों की एक दावा है, अगर आपका कोई भी काम ना बने तो आप बस एक सो आठ बार इस मंतर का जाब कर लें। के जीवन में नौकरी की परेशानी है या किसी व्यापार में आपको कोई परेशानी आ रही है, तो आपको महाशिव रात्री के दिन तो आपको जरूर महाशिव रात्री के दिन वरत रखना है और जल में शहद मिलाकर भोलेनात का अभिशेक करना है। और हो सके तो अनार का फूल भगवान भोलेनात को चड़ा देना है, फिर देखिए आपके जीवन से सभी समस्या कैसे छूमंतर हो जाती हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप शिव रात्री पर किसी जरूरत मंद की मदद कर देते हैं, तो आपके जीवन से आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का अंठ हो जाता है। अगर दोस्तों आपको कोई इच्छा पूर्ती की चाह हो, तो आप महाशिव रात्री के दिन भगवान शिव को उनकी कोई प्रियवस्तु जरूर अर्पित करें। तथा चांदी के लोटे से महाशिव रात्री के पर्व पर जलधारा से भगवान शिव का अभिशेक करते हुए। बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले। धन्यवाद हर हर महादे।